Window 11 in old hardware. दोस्तों मेरे पास में यहाँ पे core 2 duo वाला 2008 में मैंने ये पीसी लिया था, जो कि घर में एज ए यूजुअल कभी कभी यूज होता है। तो इसके अंदर में हम जो सो आज विंडो 11 इंस्टॉल करने वाले हैं, तो जो कि मैं आपको सारा का सारा प्रोसेस भी दिखाने वाला हूँ। हालांकि मैं विंडो 11 इसमें डाल चुका हूँ, तो मुझे जो यहाँ पे दो चीज़ें तो पता चल गया जो मैं आपको बता दे रहा हूँ कि इसमें जो सो आपको विंडो 10 से अपग्रेडेशन नहीं मिलेगा। ओके, तो यहाँ पे जो सो हम यूज करेंगे विंडो 10 का बूट लोडर, मतलब कि bootable pen drive as a window 11। ठीक है, तो वो भी मैं जानकारी आपको इसी वीडियो में देने वाला हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं इस फिलहाल इस वीडियो में कि मैं जैसे विंडो 11 बहुत अच्छे से यूज कर रहा हूँ, यहाँ पे सभी चीज़ें वर्किंग है। हालांकि कंप्यूटर काफ़ी पुराना है तो यहाँ पे स्लो होना लाजमी सी बात है। यहाँ पे जैसे एक्सप्लोरर इसको खोलने में भी थोड़ा सा टाइम लेता है। इवन तक मैंने इसमें रैम अपग्रेड किया हुआ है, छः जी बी रैम अभी भी लगाया है, लेकिन स्टिल दोस्तों स्पीड में वही पुराना वाला ही है। मतलब कि देखो कहीं ना कहीं प्रोसेसर मैटर करता है स्पीड के मामले में, तो वो चीज़ है। और जो आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रही है इस तरीके से, ये पुराना कंप्यूटर है, सी आर टी वाला मॉनिटर है, इस वजह से ये जो रिफ्रेश रेट की वजह से ऐसा हो रहा है वीडियो के अंदर में। ठीक है, हालांकि आपको इस चीज़ से मैटर नहीं करनी है। जो मैटर ये है कि दोस्तों आपके पास में कितना भी ओल्ड से ओल्ड कंप्यूटर है, कोई इशू नहीं है, आप जो इसमें विंडो 11 डाल सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो। जस्ट मेथड जो आपको यूज करना है वो मेथड ये वाला यूज करना है जो मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ इस वीडियो में कंप्लीट। ठीक है, तो आप जो इस वीडियो को पूरा का पूरा जरूर से देखिएगा स्टार्टिंग टू एंड तक, आपको जो है पूरा का पूरा ज्ञान जरूर हो जाएगा कि किस तरीके से अपने भी किसी भी कंप्यूटर या फिर पुराने लैपटॉप्स के अंदर में कैसे आपको जो है विंडो 11 को इंस्टॉल करना है और उसको एज ए daily driver में यूज करना है।
दोस्तों आज हम बहुत पुराने कंप्यूटर में विंडो 11 डालने वाले हैं। तो ये रहा हमारे पास में इंटेल core 2 duo, जो कि आप देख सकते हैं E four three double zero है, और मेन बोर्ड जो है सो गीगाबाइट का है जी फोर्टी वन एम टी। यहाँ पे मैंने जो सो डायरेक्टली विंडो 11 लीक वाला इंस्टॉल करने की कोशिश किया, लेकिन वो जो सो दोस्तों वही सेम टी पी एम वाला आ गया कि सिस्टम रिक्वायरमेंट not fulfil. तो अभी हम करने क्या वाले हैं, Windows 7 इसमें अंदर में इंस्टॉल्ड है। अभी आप देख सकते हैं Windows 7 की पूरी की पूरी है। और Windows 7 का अगर मैं बात करता हूँ तो दोस्तों Windows 7 से हम जो है इसमें 10 डालेंगे और 10 के बाद में जो है हम यहाँ पे इसको अपग्रेड करेंगे विंडो 11 पे, जो कि इंटरनली है। और एक चीज़ अच्छी बात यह है कि विंडो 11 अपग्रेडेशन के लिए आपको 10 के बाद में अगर डेवलपर यूज करना है, डेवलपर प्रीव्यू, तो आपको जो है अभी टी पी एम की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे इंटेल डुअल कोर है और सिक्स जी बी रैम है, sixty four bit operating system अभी यूज हो रहा है। तो सारी चीज़ें okay, Windows 7 home premium चल रहा है इसमें। तो चलिए अभी हम इसके अंदर में Windows 7 से हटा करके 10 डालने वाले हैं। तो इसके लिए मैंने 10 का जैसे बूटेबल ड्राइव बना लिया है। यहाँ पे मैंने एम बी आर का यूज किया है, जो कि आपको रूफ्स में एम बी आर सेलेक्ट करना होगा ओल्ड कंप्यूटर के लिए।
हालाँकि नए वाले में आपको जीपीटी काम कर जाएगा। तो चलिए अभी हम इसको करते हैं रीस्टार्ट एंड then हम जाएंगे बूट मेनू में। बूट मेनू दोस्तों कई कंप्यूटर का अलग अलग होता है। इसका जैसे एफ ट्वेल्व है, आपको जैसे एफ इलेवन या फिर एफ नाइन या फिर आपको जैसे डिलीट से बायोस से अंदर से जैसे बूट मेनू में जाना होगा, तो ये अलग अलग डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर के ऊपर में, आपके मदरबोर्ड पे, वो आपको ऑनलाइन पता करना होगा। तो चलिए अभी हम इसको करते हैं रीस्टार्ट एंड then जाते हैं हम बूट मेनू में।
तो दोस्तों यहाँ पे मेरा कंप्यूटर ऑफ हो चुका है और अभी जैसे मैं ऑन करते इसका जैसे एफ ट्वेल्व दबाता हूँ एंड then F twelve जो हम दबाएंगे तो आपको जैसे ये सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जिसके अंदर मैं आपको U S B H D D मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। हालांकि एम बी आर के लिए U S B H D D better होता है, वैसे U S B F D D वाला भी यूज कर सकते हैं। देन आप देख सकते हैं यहाँ पे बूट फ्रॉम यू एस बी आ गया है। यहाँ पे आप जैसे कोई भी बटन दबाइएगा, एंटर स्पेस बार कोई इशू नहीं है। जैसे आप दबाएंगे तो आपका जो सो ये थोड़ी देर तक कर्सर इस तरीके से होगा। हालांकि ये चीज़ें जो सो डिपेंड करता है आपके कंप्यूटर के प्रोसेसर के ऊपर में भी, कि अगर उसका हैवी प्रोसेसर है तो थोड़ा जल्दी ही ये लोड कर जाएगा, जैसे कि ई एट हंड्रेड वाला सीरीज हो गया या फिर पेंटियम का लेटेस्ट वर्जन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा देर जरूर लेता है। उसके बाद में आपको जैसे यहाँ पे बूट मेनू स्टार्ट होगा और बूट मेनू स्टार्ट होने के बाद में आपका जो सारा का सारा मामला सेटअप हो पाएगा। तो दोस्तों सारा का सारा प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद में मैंने विंडो 10 तो इंस्टॉल तो कर लिया, हालांकि इसी बेसिस में कि मैं जो इसको अपग्रेड कर पाऊँगा विंडो 11 में। बट दोस्तों जैसे ही हम यहाँ पे विंडो 11 के अंदर में, आई मीन विंडो 10 में जब हम insider program ज्वाइन करते हैं ताकि इसको जैसे हम अपग्रेड कर पाए, तो दोस्तों वहाँ पे मुझे देखने को मिलता है कि विंडो 11 के लिए जैसे ये डिवाइस इनेबल नहीं कर पाएगा, मतलब ये जैसे आई मीन सपोर्टेबल नहीं है। तो दोस्तों यही सेम सिचुएशन है कि पुराना कंप्यूटर अगर आपका है तो यहाँ पे आपको इसको सपोर्ट नहीं कर पाएगा। तो इस कंडीशन में दोस्तों आपके पास में दो ऑप्शंस बचते हैं। एक तो ये है कि आप जो सो आई मीन स्वैप कर लीजिए एस एस डी को, जैसे कि किसी नए कंप्यूटर में जा कर के उसमें विंडो 11 डाल करके एस एस डी स्वैप इसमें डाल दीजिए। या फिर आपके पास में दूसरा ऑप्शन ये बचता है दोस्तों, आप ऐसा बूटेबल ड्राइव बनाइए जो विंडो 10 का बूट मेनू यूज करे, बूट मेनू विंडो 10 का हो और लेकिन वो विंडो 11 को इंस्टॉल कर पाए। इसके लिए मैं एक डेडिकेटेड वीडियो जरूर आपको बना दूंगा। हालांकि मैं यहाँ पे वही सेम सिचुएशन करने वाला हूँ कि यहाँ पे विंडो 10 का आप देख सकते हैं ऊपर में जो लिखा आ रहा है कि हमारा कंप्यूटर जो है वो इसके लिए इनेबल नहीं है। तो दोस्तों अब जो हम यहाँ पे विंडो 11 को इंस्टॉल करेंगे विंडो 10 के बूट मेनू के यूज करके, ठीक है। हालांकि दोस्तों थोड़ा सा आपको यहाँ पे कोप अप करना होगा। ये जो स्क्रीन ऐसे करके ऊपर नीचे हो रही है वो बेसिकली फ्रेम रेट के वजह से हो रही है और ये इसका जो सो पुराना सी आर टी मॉनिटर की वजह से ऐसा हो रहा है। ओके, तो इसमें हम कुछ खास कर नहीं सकते आपके लिए, तो इसके लिए मैं सॉरी। बाकी दोस्तों यहाँ पे हम जो इंस्टॉल करने वाले हैं विंडो 11 विंडो 10 के ही बूट मेनू से, जो कि आपको मैं बता दे रहा हूँ। जो यूएसबी होगा सारा का सारा प्रोसेस Installation का सभी चीज़ें सेम रहने वाला है, कोई आपको इसमें नया नहीं आएगा। आपको वही सेम यूएसबी एचडीडी को सेलेक्ट करना है, एमबीआर मीन बना करके यूज करना है। जी हाँ दोस्तों, पुराने कंप्यूटर में एमबीआर यूज होता है, जीपीटी वाला ज़्यादातर कंप्यूटर में नहीं यूज हो पाता है। ये चीज़ आपको थोड़ी बहुत ध्यान रखनी होगी पहले ही, ठीक है।
और दोस्तों आपके पास में एक और भी ऑप्शन होता है इसको इंस्टॉल करने का। विंडो 10 के अंदर से ही आप जो है सो एक टी पी एम रिमूवल वाला जो है सो फाइल होती है उसको डाउनलोड करके आप डायरेक्टली I S O file को वहाँ से भी रन कर सकते हैं। लेकिन उस कंडीशन में ये होता है कि आपको जो है एक अलग से फोल्डर बन जाता है। चलिए यहाँ पे हम आ गए दोस्तों, यहाँ पे हम I don't have की हम कर देंगे और I don't have की के बाद में हम जैसे इसको पूरा का पूरा प्रोसेस जैसे हम विंडो इंस्टॉल करते हैं वही हम पूरा का पूरा यहाँ पे कंप्लीट करने वाले हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा इंस्टॉलेशन हो रहा है काफ़ी अच्छे से, कोई मुझे कोई ऐसा इशू नहीं है कि यहाँ पे टीपीएम वगैरह की दिक्कत आए, नहीं। तो आप देख सकते हैं सभी चीज़ें परफेक्टली स्मूथली चल रहा है। और जैसे आप विंडो 10 को इंस्टॉल करते हैं वही सेम प्रोसेस करना है आपको विंडो 11 को भी इंस्टॉल करने के लिए। हालांकि दोस्तों वीडियो बहुत अच्छे तरीके से नहीं बन पाया है सी आर टी मॉनिटर की वजह से और थोड़ा सा रात अंधेरा था इस वजह से भी, ठीक है। तो ये चीज़ें हम थोड़ा सा आपको इसके लिए क्षमा प्रार्थी है और खेद ही बोल सकते हैं, रोडों के किनारे में लिखा रहता है, इसके लिए हमें खेद है, वही वाली बात। तो दोस्तों यहाँ पे जस्ट वेट करते हैं जब तक ये कॉपी हो जाता है, अपडेटिंग वगैरह फाइल वगैरह, और देन उसके बाद हम विंडो 11 यूज़ करने वाले हैं। और ये प्रोसेस आप जैसे किसी भी पुराने लैपटॉप या फिर पुराने कंप्यूटर में कर सकते हैं। और दोस्तों जैसे ही सारा फाइल कॉपी हो जाए और कंप्यूटर रीस्टार्ट हो, उसके कंडीशन में आपको जैसे अपना पेन ड्राइव निकाल लेना है पीछे से, कंप्यूटर के पीछे से, ठीक है। और उसके बाद में आप जो है यहाँ पे रेडी टू गो हो, आपको जस्ट पूरा का पूरा सेटअप प्रोसेस कंप्लीट करनी है, देन उसके बाद आप यूज कर सकते हो विंडो 11 को, कोई इशू नहीं होगा। आप जैसे देख सकते हैं मैं इस सारा का सारा सेटअप कंप्लीट कर रहा हूँ फटाफट से। अभी जो है डायरेक्टली बूट हो रहा है हार्ड ड्राइव से ही, और आप देख सकते हैं यहाँ पे लोगो भी जो है दोबारा से विंडो 11 वाला लोगो हो गया और सारा परफेक्टली काफ़ी स्मूथली चल रहा है। तो दोस्तों इस तरीके से आपको विंडो 11 सबसे पहली दफ़ा स्टार्ट होगा और आपको जो है ये सारे के सारे इनिशियल प्रोसेस कंप्लीट करने होंगे जो भी आपको विंडो 10 में करने होते थे उसी के हिसाब से, बट हाँ थोड़ा सा उससे कम है, मतलब कि टाइम थोड़ा कम ले रहा है as compare to window 11, I mean 10। 10 में ज़्यादा टाइम लेता था, विंडो 11 में थोड़ा कम टाइम ले रहा है। यही चीज़ें यहाँ पे थोड़ा सा अच्छा लग रहा है। और हाँ, जब आप ये सेटअप करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत ये फील आएगा कि ये जो सो आप कंप्यूटर नहीं, आप अपने फ़ोन को या फिर कोई एक ऐसा गेमिंग डिवाइस को यहाँ पे सेटअप कर रहे हो इस तरीके से भी। तो दोस्तों हमारा विंडो 11 पूरा का पूरा होम स्क्रीन पे आ चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको रिफ्रेश करने के लिए दोस्तों एक बार मोर ऑप्शन में जाना होगा, देन उसके बाद में आपको वहाँ पे जो है सो मिलेगा रिफ्रेश बटन, ठीक है। ये चीज़ें आपको थोड़ी बहुत ध्यान देनी है। और विंडो 11 का सारे के सारे फुल ऑन फीचर्स आप यहाँ पे यूज कर सकते हो, पर्सनलाइजेशन और सभी चीज़ें दोस्तों विंडो 11 जो एक्टिवेटेड इनसाइडर प्रीव्यू बिल्ड मैं आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो, कोई इशू नहीं आएगा, ना टीपीएम वाला झंझट ना कोई झंझट झमेला, ठीक है। तो दोस्तों अभी जो मैं विंडो 11 को मेरा भाई जो है यहाँ पे as a daily day I mean driver में यूज कर रहा है, जो वर्क फ्रॉम होम होता है उसमें वो यूज कर रहा है, कोई उसको इशू नहीं आ रहा है इससे, ठीक है। यहाँ पे जो सो थीम वगैरह भी आप चेंज कर सकते हो और जितने भी विंडो 11 के फंक्शंस है दोस्तों वो सारे के सारे यहाँ पे वर्किंग है। हालांकि हाँ थोड़ा बहुत स्लो ज़रूर चलेगा विंडो 11, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं, लेकिन मैं एक चीज़ बोलूँगा विंडो 10 से ये काफ़ी ज़्यादा फास्ट है और Windows 7 और विंडो 11 में काफ़ी ज़्यादा एक तरीके से आपको जैसे स्पीडिंग में अमीन दिखेगा। यहाँ पे दोस्तों अगर मैं रैम मैनेजमेंट की बात करता हूँ तो रैम जैसे यहाँ पे टू पॉइंट जी बी जो रैम है वो यहाँ पे यूज हो रहा है आइडियल कंडीशन में। और T W I mean T D P अगर मैं थर्मलिंग की बात करता हूँ तो मेरी सी ओके ठीक है, तो मैंने सी पी यू अभी चेंज किया था, इस वजह से मैं बता दे रहा हूँ थर्मलिंग जो है ठीक ठाक चल रहा है अभी। देख सकते हैं यहाँ पे। तो यही रही दोस्तों हमारी स्पेसिफिकेशन, जो हमारे पीसी की स्पेसिफिकेशन है वो मैं सभी चीज़ें आपको दिखा दी हूँ। और अब जो सो आप पूरा का पूरा क्लियर हो चुके होंगे किस तरीके से आप इसको पुराने के पुराने कंप्यूटर में विंडो 11 इंस्टॉल कर सकते हैं दोस्तों। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा। वीडियो कर दीजिए लाइक शेयर कमेंट जी हाँ, और अगर आपने मेरे चैनल को नहीं किया सब्सक्राइब तो दोस्तों मेरे चैनल को लिए सब्सक्राइब। मैं रोजाना आपके साथ नए नए वीडियो लेकर आता रहता हूँ। तो दोस्तों मेरे साथ बने आपको बहुत बहुत धन्यवाद एंड वंदे मातरम।